जाम सिंग धुर्वे की मौत के मामले में आधिवासी समाच के आखरोस का सामना कर रही पुलिस को मावववादी संगठन भाकपा ने पर्षा जारी कर जवाब दिया है उन्होंने इस घटना में मारे गए कबिरधाम जिले के जाम सिंग धुर्वे को ग्रामीन बता कर पुलिस पर अपनी कायराना हरकत को छिपाने के लिए मुटभेर से जोडने की निन्दा की है माववादी संगठन भाकपा ने अपने पर्चे में गिरपतार किये गए नकसली बादल उर्फो वोसा के बारे में कहा है कि जाम सिंग की हत्या को नकसली मुटभेर से जोडने के लिए पुलिस के द्वारा लालच देकर बादल को आत्म समर्पन कर आया गया वह पुलिस के बहकावे और लालच में आकर बारा सितंबर को धन्याजोर के जंगल से रातो रात फरार हो गया था जिसे जनता कभी भी माप नहीं करेगी पुलिस की इस काराना हरकत के लिए भागपा माववादी संगठन भागपा ने यह जवाब पर्चों के माध्यम से दिया है यह पर्चे जिले के देवगाव पंडरापानी निकुम जहरासी के आसपास मिलने की जानकारी सामने आई है पुलिस अधिक्चा का भी सेक्तिवारी ने भी इन पर्चों की पुष्टी करते हुए छेत्र में सर्चिंग पार्टियों को रवाना कर दिया है आपको बता दे कि 6 सितंबर को बसपहरा के जंगल में बुलेट साट से मरत एक साव बरामद हुआ था जिसकी पुष्टी बाल समुन निवासी जहाम सिंग धुर्वे के तवर पुलिस ने की थी जिसे लेकर आदिवासी समाज ने निर्दोस आदिवासी हत्या का आरोप लगाते हुए जिले में आंदोलन किया था इसी घटना के बाद 6 दिनों के भीतर पुलिस ने एक नकसली बादल उर्फो ओसा को गिरफतार किया था जिसे पुलिस ने बांदा तोला के तालाब से हिरासत में लेने की बात कहते विए नकसली उसे मुड़ भेड होने का दावा किया था और बादल के निसान देही पर कुछ डंफ और नकसल साहिदे भी बरामत किये थे इन्हीं सब घटनाओ पर भागपा माववादी संगठर ने नकसल प्रगोई छेतरों में पर्चे फेक कर अपनी पृतिक रिया जाहिर की है